एक कॉंपिटर की क्लिक से 18,000 करोड रुपे से भी जादा रकम उनके किसानों के बैंक के खाते में जमा हो गए है जब से यह योजना शुरू ही है तब से एक लाग दस हजार करोड रुपे से जादा किसानों के खाते में पहुँच चुके हैं और यही तो गुड गवर्नेंस है यही तो गुड गवर्नेंस टेकनोलोजी के द्वारा उप्योग किया गया है अठारा हजार करोड से जादा रुपिये पल भर में कुछी पल में सीधे किसानों के बैंक खातों में जमा हो गए है कोई कमिशन नहीं कोई कट नहीं कोई हेरा फेरी नहीं टेकनोलोजी का इस्तमाल करते हुए पीएम किसान सम्मान योजना में ये सुनिशित किया गया है कि लिकेज नहो राज्य सरकारों के माध्यम से किसानों का ओनलाइन रिजिस्टर्शन होने के बाद उनके आधार नंबर और बैंक खातों का वेरिप्रिक्शन होने के बाद इस वबस्ता का निर्मान हुआ है लेकिन मुझे आज इस बात का अपसोस भी है कि पूरे हिंदुस्तान के किसानों को इस योजना का लाब मिल रहा है सभी विचार धरा की सरकारे इससे जुड़ी हैं लेकिन एक मात्र एक मात्र पस्चिम मंगाल सरकार वहां के सत्तर लाख से अधिक किसान मेरे किसान भाई बेहन बंगाल के इस योजना के वो लाब नहीं ले पा रहे हैं उनको ये पैसे नहीं मिल पा रहे हैं क्योंकि बंगाल की सरकार अपने राजनीतिक कारणों से उनके राजने के किसानों को भारत सरकार से पैसा जाने वाला है राजने सरकार को एक कोड़ी का खर्चा नहीं है फिर भी वो पैसे उनको नहीं मिल रहे है कई किसानों ने भारत सरकार को सीधी चिठी लिखी भी है उसको भी वो माननेता नहीं देते है और आप कल्पना कर सकते हैं कितने लाफों किसानों ने लाब लेने के लिए योजना के लिए अरजी की ओनलाइन अवेदन कर चुके हैं लेकिन वहां की राजसरकार उसको भी अटका करके बैठ गई है भाईयों बेहनों मैं हैरान हूँ और यह बात मैं आज देश वात्षियों के सामने बड़े दर्व के साथ बड़े पीड़ा के साथ कहना चाहता हूँ जो लोग तीस तीस साल तक बंगाल में राज करते थे एक ऐसी राजनितिक विचार धारा को ले करके बंगाल को कहां से कहां ला करके उन्होंने हालत करके रखी है सारा देश जानता है और ममता जी ये 15 साल पूरा ने भाषन सुनोगे तो पता चलेगा कि इस राजनितिक विजारधारा ने बंगाल को कितना बरबात कर दिया था अब ये कैसे लोग है बंगाल में उनकी पार्टी है उनका संगटन है तीस साल सरकार चलाई ये कितने लोग होंगे उनके पार एक बार भी इन लोगों ने किसानों को ये दो हजार रुपिया मिलने वाला कारकम है बंगाल के अंदर कोई अंदोलन नहीं चलाया अगर आल के दिल में किसानों के लिए इतना प्यार था बंगाल में आपकी धर्ती है तो आपने बंगाल में किसानों को न्याज दिलाने के लिए प्रधान मंत्री किसान सम्मान योजना के पैसे किसानों को मिले इसके लिए क्यों अंदोलर ने किये क्यों आपने कभी आवाज ने उठाई और आप वहां से उठकर के पंजाब पहुँच गए तब सवाल उठता है और पस्चिब बंगाल की सरकार में देखिए अपने राज्य में इतना बड़ा किसानों को लाब सत्तर लाग किसानों को इतना दन मिले हजारों करोड रुप्या मिले वो देने में उनको राजनीती आड़े आती है लेकिन वही पंजाब जाकर के जो लोग के साथ वो मंगाल में लराई लरते हैं क्या देश की जनता इस खेल को नहीं जानती है क्या देश की जनता को इस खेल का पता नहीं है जो आज विपक्षमे हैं उनकी इस पर जुबान क्योंच बंद हो गई है क्यों चुप हैं साथियों आज जिन राजनितिक दलों के लोच अपने आपको इस राजनितिक प्रवा में जब देश की जनता नहीं उन्हों निर्नकार दिया है तो कुछ न कुछ ऐसे इवेंट कर रहे हैं इवेंट मेनेजमेंट हो रहा है ताकि कोई सेलफी ले ले कोई फोटो चप जाए कहीं टीवी पर दिखाई दे और उनकी राजनिति चलती आए अब देश ने उन लोगों को भी देख लिया है यह देश के सामने एक्सपोज हो गए है स्वार्थ की राजनिति का एक मुद्दा भद्दा उदारन हम बहुत बारीकी से देख रहे हैं जो दल पस्चिम मंगाल में किसानों के अहीत पर कुछ नहीं बोलते हैं वो यहां दिल्ली के नागरीकों को परिशान करने पर लगे इन दलों को आपने सुना हुगा मंडिया मंडिया बोल रहे हैं एपी एमसी की बात कर रहे हैं और बड़ी-बड़ी हेडलाइन ले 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 भाशन कर रहे हैं लेकिन यह दल वही दल वही जंडे वाले वही विचारदारा वाले जो नहीं बंगाल को बरबात किया के रल के अं जो पचास साल चाट साल तक देश पर राज करते थे उनकी सरकार थी केरल में एपी एमसी नहीं है मंडिया नहीं है मैं ज़रा इनको पूछता हूँ यहाँ फोटो निकालने के कारकम करते हैं अरे केरल में अंदोलन करके महां तो एपी एमसी चालू करवाओ पंजाब के किसानों को गुम्रा करने के लिए आपके बाद समय है केरल के अंदर यह व्यवस्ता नहीं है अगर यह व्यवस्ता अच्छी है तो केरल में क्यों नहीं है क्यों आप दोगली निती ले करके चल दे हो यह किस तरह की राज़ेती करने हैं जिसमें कोई तरक नहीं, कोई तर्थे नहीं है, सिर्फ जूठे आरोब लगाओ, सिर्फ अप्षाएं फेलाओ, हमारे किसानों को डणा दो, और भले भोले किसान